जब kaizen को हम excel शीट में बनाएंगे तो सबसे पहले हमको टॉप पर टाइटल देना है, जैसे यहाँ दे रखा है kaizen शीट या इम्प्रूवमेंट शीट।
टाइटल देना
ओके, यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में आपको डाल देना है लोगो, कंपनी का लोगो, जैसे यहाँ लिखा हुआ है B M R. Okay, then आपको यहाँ पे kaizen थीम देनी है। kaizen थीम का मतलब है कि आपने जो इम्प्रूवमेंट किया है किस लिए किया है। ओके, तो मैंने यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, to prevent punching miss. Punching miss means जो पावर प्रेस पे जो पंचिंग ऑपरेशन होता है वो मिस हो जाए तो हम उसको कैसे डिटेक्ट करेंगे, ओके, या उसको कैसे प्रिवेंट करेंगे। वो जो जिस जिस पार्ट के लिए हमने ये kaizen किया है या इम्प्रूवमेंट किया है उस पार्ट का नाम आ जाएगा, टूल का नाम आ जाएगा, कौन से टूल में किया है, कौन से मशीन में किया है। ओके, तो यहाँ पे मैं टूल का नाम डाल देता हूँ। टूल का नाम है आपका वेल्डिंग फिक्चर। यहाँ पे फिक्चर में किया है हमने, वेल्डिंग फिक्चर। ओके, ये जो फिक्चर है हमारा दिख रहा है ये क्या है, वेल्डिंग फिक्चर है ये। ओके, पार्ट का नाम था हमारा इनर पेट्रोल, ठीक है, ये साइलेंसर का पार्ट बनता है इस पर। ओके, यहाँ पे टीम आ जाएगा, जैसे मैंने तुम लोगों का नाम डाला हुआ है दुष्यंत एंड दीपक। ओके, अब ये ऊपर वाला पोर्शन फिनिश करने के बाद हमको सबसे पहले, जैसे मैंने आपको बताया है kaizen हम जब करते हैं तो सबसे पहले बिफोर का पिक क्लिक करते हैं, है ना। वो जब हम बिफोर का पिक क्लिक क्लिक करेंगे तो उस पिक को हमें इस सीट में बिफोर इम्प्रूवमेंट में इंसर्ट करना है। ओके, Then जब एक्शन जब हम ले देंगे तो उस एक्शन के बाद हमने जो भी किया है इम्प्रूवमेंट, उस आफ्टर इम्प्रूवमेंट का फोटो ले देंगे, उसको यहाँ पे इंसर्ट कर देंगे, ठीक है।
Okay sir. ठीक है सर।
जैसे इधर लिखा हुआ है एक्शन टेकन, क्या किया है हमने, hole locating pin added in fixture. Okay, ऊपर वाले पोर्शन में हमको एक्शन भी लिख देते हैं कि हमने काम क्या किया है उसके लिए वो। ओके, तो इस फिक्चर में हमने क्या किया, punching hole locating pin added. Okay, added कर दिया है इसके अंदर punching punching hole locating pin.
Okay
Okay,
okay
जब भी कोई भी अगर विदाउट पंचिंग वाला पार्ट वेल्डिंग होने के लिए आएगा तो वो यहाँ पे पकड़ा जाएगा, ठीक है, क्योंकि इस वेल्डिंग फिक्चर में लोकेटिंग पिन लगाने का पर्पस है कि अगर यहाँ से विदाउट पंचिंग या विदाउट होल वाला पार्ट आता है तो यहाँ वो डिटेक्ट हो जाएगा। जैसे मैंने किसका रेफरेंस लिया है, इधर ये पार्ट है, ठीक है, इस पार्ट के अंदर क्या नहीं है, पंचिंग नहीं है, ठीक है। अब पंचिंग नहीं है तो ये वाला पार्ट अभी यहाँ पे मैं बिठा दूँ, क्योंकि अभी इसकी इस पिक्चर में पिन नहीं लगी हुई है, पिन नहीं लगी हुई है तो ये वाला ये पार्ट मैं यहाँ लगाऊंगा तो ये क्लैंप हो जाएगा और आराम से वेल्डर इसको वेल्डिंग कर सकता है, है ना।
अब यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, पिन लगा दिया है। तो पिन लगाने के बाद इसके अंदर होल होंगे इस वाले पार्ट के अंदर, तभी ये इस फिक्चर में बैठेगा, क्योंकि इन ये दो पिन जो लगी हुई हैं, ये वाली जो दो पिन हैं, ये होल लोकेटिंग पिन है। कौन सी है ये? Hole locating pin. Hole होगा तो ही पार्ट इसके अंदर बैठेगा। ओके,
Okay sir.
अब क्या करना है इसमें, आपने बिफोर इम्प्रूवमेंट का फोटो डाल दिया एंड आफ्टर इम्प्रूवमेंट का फोटो डाल दिया है। यहाँ पे आपको डिसएडवांटेजेस या डीमेरिट लिखने हैं। हम्म यहाँ पे सिर्फ आपको इस फोकस करना है कि जो भी एक्शन मैंने किया है उससे पहले मुझे क्या प्रॉब्लम हो रही थी, हुँ?
Problem हो रही है।
उससे पहले जो भी प्रॉब्लम हो रही थी वो आपको यहाँ पे डालना है।
ठीक है।
हम्म जस्ट फॉर एग्जांपल के लिए मैंने यहाँ लिखा हुआ है लीडिंग कस्टमर कंप्लेंट। ये एग्जांपल नहीं है, ये रियल है। वैसे हमारे पास प्रॉब्लम आई थी तो मैंने हमने जो है एक्शन लिया था, इस वेल्डिंग फिक्चर पे एक्शन लिया था, किसके बिहाफ पे, जो कस्टमर कंप्लेंट अकड़ हुई थी, ठीक है। तो ये क्या क्या कर रहा था जब हमारे वेल्डिंग फिक्चर में पिन नहीं थी, तो क्या क्या प्रोबेबिलिटी थी, डिसएडवांटेजेस हो रहे थे वहाँ पे। Leading customer complaint, leading cost of poor quality, ठीक है, cost of poor quality, leading human mistake.
Poor quality.
अगर मान ले कोई पंचिंग मिस वाला पार्ट आ जाता है तो वेल्डर उसको पकड़ नहीं पाता था बाय मिस्टेक, ठीक है। अब इसमें पिन लग गई है तो वो जो है पार्ट बैठेगा ही नहीं, तो वेल्डर वेल्डिंग ही नहीं कर पाएगा। ओके, तो ये तीन डिसएडवांटेजेस थे इसके। अब डिसएडवांटेजेस को हमने एडवांटेजेस में कन्वर्ट करेंगे तो कैसे लिखेंगे, प्रिवेंट कस्टमर कंप्लेंट, इसका जो नेगेटिव इम्पैक्ट था डायरेक्ट आपको यहाँ पे पॉजिटिव कर देना है, ठीक है। यहाँ पे कस्टमर कंप्लेंट प्रिवेंट हो गई। Control cost of poor quality, जो इस प्रॉब्लम के आने से कस्टमर रिटर्न की वजह से जो कॉस्ट वेस्ट हो रहा था, ठीक है, या इंटरनल रिजेक्शन बन रही थी, उसका कॉस्ट वेस्ट वेस्ट वेस्टेज कॉस्ट जो इंक्रीज हो रहा था उसको हमने क्या कर दिया, हमें प्रिवेंट कर दिया, यानी control cost of poor quality. Avoiding human mistake, ठीक है। जो वेल्डर के पास अगर पंचिंग मिस वाला पार्ट आ जाता था और वो वेल्डिंग वहाँ पर बाय मिस्टेक हो जाती थी, अब वो जो है वो मिस्टेक नहीं होगी, इसका मतलब है avoiding human mistake. Okay, then यहाँ पर इम्प्रूवमेंट फील्ड कौन कौन से हैं कि हमने जो एक्शन लिया है उससे क्या क्या इम्प्रूवमेंट हुआ है, क्या क्या इम्प्रूवमेंट हुआ है आपको देखना है। P Q C D S, यानी production quality, okay, cost, delivery और सेफ्टी भी ले लेते हैं। कॉस्ट इंक्रीज हो रही है उसको, सॉरी इससे क्वालिटी इंप्रूव हो रही है ना, तो यहाँ पे टिक मार्क कर दिया। प्रोडक्शन भी इंक्रीज हो रही है इससे, क्योंकि जो है हमने रिजेक्शन नहीं बनेगी तो प्रोडक्शन भी इंप्रूव होगा, तो यहाँ टिक मार्क कर दिया। डिलीवरी भी इंप्रूव होगी क्योंकि जब रिजेक्शन नहीं बनेगा तो ऑन टाइम पार्ट डिलीवर हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे टिक मार्क कर दिया। कॉस्ट, कॉस्ट क्या हो रही है, सेव हो रही है, है ना, कॉस्ट सेव हो रही है, cost of poor quality reduce हो रही है, तो हमने यहाँ पे क्या कर दिया, टिक मार्क कर दिया। ये इन फील्डों में हमारा इम्प्रूवमेंट हो रहा है। एक हमने जो इम्प्रूव जो भी एक्शन लिया है हमको उससे कितने फ़ायदे हो गए, क्वालिटी इंप्रूवमेंट हो गई, प्रोडक्शन इंक्रीज हो गया, डिलीवरी इंप्रूव हो गई, कॉस्ट सेविंग हो गया, ठीक है। अब हॉरिजॉन्टल का मतलब ये है कि जो आपने एक्शन लिया है वो सिमिलर एक्शन आपने कौन कौन से टूल में लेना है या ले चुके हो, ठीक है। अब मान ले इसके जैसे और भी वेल्डिंग फिक्चर्स होंगे या और भी पार्ट होंगे जिनमें पंचिंग ऑपरेशन होता होगा, ठीक है। अगर वो पंचिंग ऑपरेशन बाईपास हो जाता है, पंचिंग मशीन से ऑपरेटर बाईपास कर देता है, तो वो पार्ट वेल्डिंग फिक्चर पे आके डिटेक्ट हो जाए या पकड़ा जाए, ओके। तो ऐसे हमारे पास काफ़ी पार्ट थे, तो उन्हीं सभी फैमिली पार्ट्स में के फिक्चर में हमने क्या लगा दिया, ये पिन लगा दी। तो similar action taken on similar machine या similar fixtures they are known as horizontal deployment, ठीक है। हॉरिजॉन्टल का मतलब है कि सिमिलर एक्शन आपने कहाँ कहाँ पे ले लिया है। उसके बाद आपको यहाँ पर डाल लिख देना है prepared by Dushyant, approved by S K Sharma. Okay, so this is the complete kaizen format. अगर आपको POKA YOKE का फॉर्मेट बनाना है तो सेम यही POKA YOKE का फॉर्मेट बनेगा, आपको सिर्फ इसमें क्या कर देना है, POKA YOKE सीट लिख देनी है। अगर आपको फाइव एस की सीट बनानी है तो same as it is five S की सीट बनेगी, आपको यहाँ पर kaizen सीट की जगह पर फाइव एस सीट लिख देनी है। Okay, understood.
Yes yes sir.